Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जो भी छात्र एमपी मध्य प्रदेश यूनिवर्सिटी से है उनके लिए हम मोस्ट इंपोर्टेंट लेके आए हैं 2022 में आने वाले क्वेश्चन, जो आपका पेपर स्टार्टिंग हो चुके हैं जिन जिन यूनिवर्सिटी में मध्य प्रदेश में, उनके लिए हम BSc 2nd year का हम इंपोर्टेंट क्वेश्चन करा रहे हैं, जिसमें हम केमिस्ट्री के अंदर inorganic Chemistry को देखेंगे। हमने फिजिकल केमिस्ट्री जो आपका फर्स्ट पेपर था उसको पहले से अपलोड कर रखा है, ये हमारा सेकंड पेपर हो जाएगा जिसे हम inorganic Chemistry बोलते हैं। तो एमपी के अंतर्गत इनऑर्गेनिक को सेकंड पार्ट पेपर में रखा गया है, लेकिन यूपी में इनऑर्गेनिक को फर्स्ट पेपर में रखा गया है। तो कुछ ऐसे पेपर आगे पीछे हो सकते हैं, लेकिन जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं ये बिल्कुल राइट होगा, यहां से बाहर कुछ नहीं जाएगा। आप इन क्वेश्चनों को याद करके 85% प्लस लाएंगे, मतलब कि आप टॉपर बनने वाले हो 2022 के एग्जाम में। आपको पता है पास ईयर नहीं बनना है, ना ही फेलियर बनना है, ना पास ईयर बनना है ना फेलियर बनना है, आपको टॉपर बनना है। और टॉपर बनने के लिए आपको थोड़ी सी मेहनत करनी है, ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है। कुछ ऐसा पढ़ो जो आपके पेपर में आ रहा है, वो मत पढ़ो जो ना आ रहा है। समझ रहे मेरी बात को? तो ध्यान से समझ लीजिए जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ क्या क्या। आप देखो इंग्लिश और हिंदी दोनों में हमने कॉम्बो किए गए इन क्वेश्चनों को। तो ऊपर बेटा इंग्लिश में है, नीचे वही क्वेश्चन को हिंदी में एक्सप्लेन किया गया है। तो आप देख सकते हो कि <clears throat> सबसे पहले क्वेश्चन को हमें क्या पढ़ना है इनऑर्गेनिक के अंदर, सबसे पहले क्या पढ़ना है। तो सबसे पहले हमें पढ़ना पड़ेगा कि प्रथम जो प्रथम संक्रमण श्रेणी होती है, प्रथम जो प्रथम संकरण श्रेणी को हम थ्री डी संकरण श्रेणी कहते हैं, थ्री डी, थ्री डी श्रेणी बोलते हैं, थ्री डी याद रखना, थ्री डी संकरण श्रेणी बोला जाता है प्रथम को, ठीक है। और जो द्वितीय होती है उसको हम द्वितीय संकरण श्रेणी को हम क्या बोलते हैं, फोर डी कहते हैं, और एक फाइव डी बोलते हैं। ये द्वितीय और तृतीय होती है, ठीक है, संकरण श्रेणी उसे बोलते हैं। इनके बारे में आपसे बहुत ज्यादा पूछता है और उनके तत्वों और गुणों के बारे में पूछता है कि भाई जो प्रथम संकरण श्रेणी है, थ्री डी संकरण श्रेणी है, उसके उनके बारे में आपको एक्सप्लेन करिए, ये हमसे पूछता है। और साथ ही साथ हमसे ये पूछता है, सबसे ज्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट ये होता है कि डी ब्लॉक जो डी समूह होता है उसके एलिमेंटों की विशेषताओं के बारे में, विशेषता मतलब विशेषताएं आप बताना है कि जो डी ब्लॉक एलिमेंट होते हैं, डी ब्लॉक समूह होते हैं जिसे संकरण समूह बोलते हैं, हाइब्रिडाइजेशन बोलते हैं, तो आपको वो देखना है, ठीक है। देखो डी ब्लॉक एलिमेंट, देखो ऊपर दे रखा है properties of D block elements, आपको उनके गुण, उनके प्रॉपर्टीज, विशेषताओं के बारे में बताना है डी ब्लॉक एलिमेंट्स क्या होते हैं। और फर्स्ट जो ट्रांजिशन श्रेणी होती है, संकरण श्रेणी बोलते हैं इसको, उसके थ्री डी श्रेणी के बारे में आपको देख लेना है, बस इतना पढ़ना है इसके बारे में। बाकी एक और मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ यहाँ और क्या देख सकते हो, सहसंयोजन संख्याएं क्या होती हैं। देखो सहसंयोजन संख्याएं क्या होती हैं और ज्यामितीय संख्याओं का आपको उदाहरण देना है, बस इतना पढ़ लेना। यहाँ मैं आपको तीन क्वेश्चन दूंगा, बस इसमें आपको तीन क्वेश्चन पढ़ना है, ज्यादा कुछ नहीं पढ़ना। आपको डी एलिमेंट, जो डी ब्लॉक एलिमेंट होते हैं उनके प्रॉपर्टीज, उनकी विशेषताओं के बारे में देख लेना है, उनके विन्यास के बारे में, और प्रथम संकरण श्रेणी की तत्वों के बारे में, उनका गुण क्या है, उनके बारे में थोड़ा सा आपको देख लेना, बस इतना पढ़ना है, बाकी कुछ नहीं देखना। और यहाँ आपको संयोजन संख्या क्या होती है ये पढ़ लेना है। उसके बाद में नीचे जाएंगे और हमें पढ़ना पड़ेगा, देखो इसमें हमें पढ़ना है ये है, देखो बस ये दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन यहाँ पढ़ लेना, तीन तीन क्वेश्चन ऊपर पढ़ेंगे, टिक लगा लिया होगा आपने। अब यहाँ से क्या पढ़ेंगे, यदि मान लो ये यूनिट नंबर टू होगा, यूनिट टू को देख लो, यूनिट टू में हमें क्या क्या पढ़ना है। यूनिट टू में हमें पढ़ना है कि द्वितीय तृतीय संकरण श्रेणी, मैंने कहा द्वितीय को हम कहते हैं फोर डी और तृतीय को बोला जाता है फाइव डी, फाइव डी श्रेणी तत्व एलिमेंट जिसे बोलते हैं। इसमें आपको देखो कह रहा है थ्री डी तत्वों के तुलनात्मक व्याख्या करनी है, मतलब कह रहा है कि जो फोर डी और जो फाइव डी है, फोर डी और फाइव डी जो श्रेणी होती है उनकी तुलना करनी है आपको थ्री डी श्रेणी तत्वों से। तो थ्री डी श्रेणी तत्व होते हैं, एलिमेंट होते हैं, उनसे आपको तुलना करनी है। मोस्ट इंपोर्टेंट है क्वेश्चन, मोस्ट इंपोर्टेंट है। देखो यहाँ बोला गया है तुलनात्मक अध्ययन कीजिए, ये बोला गया है तुलनात्मक अध्ययन कीजिए, तो आपको यही लिखना है कि आपको ये बताना है द्वितीय और तृतीय जो सॉरी द्वितीय और तृतीय संकरण श्रेणी है उनकी गुण और धर्म के आधार पर तुलना करनी पड़ती है थ्री डी संकरण श्रेणी से। आपको ये क्वेश्चन याद कर लेना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, वेरी वेरी इंपोर्टेंट है, याद रखना, ठीक है। आयनिक त्रिज्या किसे कहते हैं, आयनिक त्रिज्या याद रखना, आयनिक त्रिज्या किसे कहते हैं, आप ये देखेंगे आयनिक त्रिज्या किसे कहते हैं, आप ये पढ़ेंगे। और आप ये थ्री डी फोर डी वाले मैंने आपको क्लियर कर दिया, आप ये देखेंगे, बस इतना पढ़ना है, ठीक है। त्रिविमीय रसायन क्या होता है उसको छोड़ दीजिए, बस मैं आपको बता रहा हूँ आयनिक त्रिज्या किसे कहते हैं, आप ये पढ़ेंगे। उसके बाद में नीचे जाएंगे, उसके बाद में अब देखो यूनिट नंबर हमारा आ गया, ये यूनिट हो गया थ्री। यूनिट थ्री में आपको क्या क्या पढ़ना है, यूनिट थ्री में आपको देखो क्या क्या पढ़ना है। यूनिट थ्री में, यूनिट थ्री है ये, यूनिट थ्री में आपको क्या पढ़ना है ध्यान से देखिए। यूनिट नंबर थ्री में आपको पढ़ना है कि जो वर्नर थे उनके उपसंयोजन का सिद्धांत को आप पढ़ेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है, वेरी वेरी इंपोर्टेंट है, आप इसको पढ़ेंगे। उसके बाद में परमाणु आपसे पूछता है जो इफेक्टिव परमाणु संख्या होती है, जिसे ई एन ए नंबर बोलते हैं या प्रभावी परमाणु संख्या बोला जाता है, इफेक्टिव परमाणु संख्या बोलते हैं, ठीक है, या एटम एटम बोल सकते हैं, ठीक है, एटम नंबर बोलते हैं। उसकी अवधारणा के बारे में आप याद कर लेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है, जैसे हम सिंपल तरीके से एक भाषा में ई ए एन बोलते हैं, ठीक है, इफेक्टिव एटॉमिक नंबर इसको बोला जाता है। इसमें 18 इलेक्ट्रॉन रूल के अंदर भी रखा जाता है इसको, वो आप याद कर लेना कोई, ठीक है, पूरा क्वेश्चन पढ़ेंगे समझ में आ जाएगा। उसके बाद में हम देखेंगे कि संकरण यौगिक समय, देखो समव्यता आप पढ़ेंगे, समव्यता मोस्ट इंपोर्टेंट है। संकर धातु के संकुल सहयोग बंध का सिद्धांत, आप देखो सहसंयोजक बंध का सिद्धांत जिसे हम बैलेंस बॉन्ड थ्योरी कहते हैं, जिसे हम बीबीटी के थ्योरी के नाम से जानते हैं, कौन किसके, बीबीटी के नाम से जानते हैं, बीबीटी थ्योरी के बारे में मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप इसको पढ़ेंगे, ठीक है। और बाकी आप ये कीलेट किसे कहते हैं, कीलेट पढ़ सकते हैं, बस इतना आपको पढ़ना है यहाँ से, बाकी कुछ नहीं पढ़ना उपसंयोजक सिद्धांत में। और ऑक्सीजन के अपचयन के बारे में देखेंगे, रिडॉक्स विभव किसे कहते हैं, आप इसको पढ़ेंगे, ठीक है। रिडॉक्स विभव की परिभाषा को अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करेंगे। और रिडॉक्स चक्र के विश्लेषण, रिडॉक्स स्थान इसको छोड़ देंगे।
रेडॉक्स, इसका एक सिद्धांत था कि ये जो तत्व जो तत्वों के निष्कर्षण में लागू होने वाले सिद्धांतों को, इसके तत्वों में कौन कौन से सिद्धांत लागू होते हैं, उन सिद्धांतों को एक दो आपको मिलाऊं जो भी अच्छा लगे वो आप एक्सप्लेन कर देना, ठीक है। अब उसके बाद में यूनिट नंबर फोर में चले जाइए। यूनिट नंबर फोर में हमें क्या देखना है, यूनिट नंबर फोर में हमें देखना है कि एफ ब्लॉक एलिमेंटों के बारे में पढ़ेंगे। एफ ब्लॉक एलिमेंट में कौन कौन से आते हैं, एक आता है लेंथेनाइड, एक आता है एंटीनाइड। तो लेंथेनाइड और एंटीनाइड दोनों को अच्छे तरीके से पढ़ लेना। लेंथेनाइड क्या होता है और एंटीनाइड एलिमेंट तत्व जो तत्व होते हैं उनके बारे में, इलेक्ट्रॉनिक संरचना के बारे में आपको पूछ लेता है कि लेंथेनाइड और एंटीनाइड ये दो तत्व, दो प्रकार के एलिमेंट तत्व होते हैं, तत्व होते हैं ये। इन तत्वों के बारे में जैसे थापा मान जैसे टी एच हो गया लेंथेनाइड का पहला तत्व एलिमेंट, तो ऐसे टी एच वगैरह इतने एलिमेंट होते हैं, वो सारे एलिमेंटों को याद करेंगे, एंटीनाइड और एंथेनाइड, ठीक है, अच्छे तरीके से। और आयनिक त्रिज्या किसे कहते हैं ये परिभाषा याद करेंगे, आयनिक त्रिज्या की। संकुल का निर्माण कैसे होता है आप ये याद करेंगे, मैं आपसे बोल रहा हूँ संकुल का निर्माण। एंथेनाइड संकुचन क्या होता है आप इसको पढ़ेंगे, लेंथेनाइड संकुचन के बारे में, बस इतना पढ़ लेना, बाकी यहाँ कुछ नहीं देखना है और कुछ नहीं देखना। यह है पांचवी यूनिट। अब पांचवी यूनिट में हमें क्या क्या पढ़ना है, पांचवी यूनिट में ध्यान से देख लो, हमारी ये पांचवी यूनिट हो गई, ठीक है, ये पांचवी यूनिट हो गई। पांचवी यूनिट में हमें क्या क्या पढ़ना है देखो ध्यान से। पांचवी यूनिट में देखेंगे कि जो आरही का नियम था, अम्ल और क्षार का आरही का नियम था, इस आरहीस के नियम के बारे में पढ़ेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में आप पढ़ेंगे लक्स और फल्ड की जो कर, एक कॉन्सेप्ट दिया था उन्होंने, ठीक है, एक तंत्र के बारे में, विलेख तंत्र कह सकते हैं, या उन्होंने एक कॉन्सेप्ट दिया था, ठीक है, तो इस इसके बारे में आप पढ़ेंगे, लक्स और फल्ड की कल्पना थी उसके बारे में। लुइस की अधिधारणा के बारे में, लुइस का एक अवधारणा थी अम्ल और क्षार के ऊपर, उसको पढ़ेंगे, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, बस इतना पढ़ना है, बाकी कुछ नहीं देखना। और यहाँ आपको नीचे जो बोला जाए तो यहाँ विलयन के, देखो विलयन के प्रकार के, विलयन के प्रकार कितने होते हैं आप ये पढ़ लेंगे, और उनके समान विशेषताओं के बारे में पढ़ लेंगे, विशेषताएं जो होती हैं, ठीक है। और अमोनिया उनके जलीय विघटन का, देखो ये छोड़ देना कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप इतने क्वेश्चनों को जरूर पढ़ेंगे। या फिर ब्रंस्टेड लॉरी क्या होता है, ये ब्रंस्टेड लॉरी को भी पढ़ लेना, बस इतने क्वेश्चन आप पढ़ेंगे 2022 के एग्जाम में जो बता रहा हूँ, और बाकी कुछ नहीं देखेंगे। 2022 में बस यही क्वेश्चन छप रहे हैं, मैं आपको बता दूं यही क्वेश्चन सारे छप रहे हैं, और यहाँ से बाहर कुछ नहीं जाएगा, यहाँ से बाहर आपका कुछ नहीं जाने वाला है। आप इन क्वेश्चनों को याद करके 85% प्लस लाएंगे, आपको टॉप करना है। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया ना चैनल को, तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करो, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करो। इसके नेक्स्ट पेपर में हम इसका जो देख लीजिए ऑर्गेनिक जो जिसका थर्ड पेपर जो होता है, एमपी में थर्ड पेपर होता है, ठीक है, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से बोलते हैं BSc 2nd वालों का, उसको मैं आपको इंपॉर्टेंट बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। आप चैनल को अभी सब्सक्राइब कर बेल आइकन कर प्रेस कर दो, और ये सारे लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं, फर्स्ट ईयर सेकंड में आने वाले क्वेश्चन इस तरीके से होगा। Bsc में नीचे जाइए, उस पर देख लीजिए, लास्ट में सारी वीडियो मिल जाएगी। तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन को प्रेस करके रखिए, ताकि जो भी नोटिफिकेशन मिले वो सबसे पहले आपको मिले। Thank you for watching video, bye bye.